नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में south indian bank को डिस्कस करेंगे। 31 के प्राइस पे ट्रेड करते दिख रहा है। कल इसमें जो गिरावट दिखी थी लगभग 13 परसेंट के आसपास की, तो हमने आपको कहा 8 परसेंट जो है वो right issue वाले एडजस्टमेंट थे, बाकी 4 परसेंट डाउन ट्रेंड थी और आज भी डाउन ट्रेंड दिख रहा है। Right issue के सारे अपडेट्स आपको कल के वीडियो में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आज आगे के टेक्निकल ट्रेंड और न्यूज को समझे, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करेंगे। वन मंथ के अगर ट्रेंड को देखेंगे तो टेक्निकल एक रेंज में रहा है। यहाँ देखेंगे ये लोअर रेंज और ये अपर रेंज, और सिक्स मंथ के ट्रेंड में स्टॉक ने काफी जो रिटर्न रहे थे, सिक्स मंथ में फिफ्टी परसेंट के रिटर्न भी दिए हैं। इंडिविजुअल न्यूज एक right issue को लेकर के ही रहा है, जो कि हमने ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर लिया है। फोर्टी परसेंट की डिलीवरी और टेक्निकल ट्रेंड धीरे धीरे अभी भी हालांकि पॉजिटिव ही है, लेकिन एक निगेटिव टेरिटरी में जाते दिख रहा है। यहाँ सभी आपको right issue को लेकर के ही न्यूज दिखेंगे। वॉल्यूम लगभग फोर करोड़, ये हिस्टोरिकल वॉल्यूम को देखेंगे तो काफी बड़ा वॉल्यूम नहीं है, क्योंकि right issue के पिछले चार पांच दिनों से ही वॉल्यूम में भी स्पाइक दिखा है। टेक्निकली देखेंगे तो क्या दिख रहा है, यहां से ये ट्रेंड कंटिन्यू करा, यहां से नीचे आया, फिर डब्ल्यू पैटर्न बनाया, फिर यहां से ब्रेकडाउन हुआ, तो ट्रेंड जो है टेक्निकली वीक है। यहां देखेंगे तो ये आपको हायर हाई हायर लो जैसा दिखेगा। तो लॉन्ग करने के लिए मिनिमम 34 के ऊपर की क्लोजिंग इंपोर्टेंट है। ये इस प्रकार से slow and steady lower side हो सकता है कि ये जो 26, 28 है इसके लेवल को दिखा है, तो बिल्कुल कॉशन बरतेंगे। फ्रेश बायर इस लेवल का वेट करें, ब्रेकआउट 34 के ऊपर का वेट करेंगे for target of 60। Overall long term trend view है, व्यू स्ट्रांग है, लेकिन शॉर्ट टर्म में कॉशन बरतेंगे, एक बेटर अपॉर्चुनिटी भी आपको लोअर साइड में दिख सकता है।